तिब्बती युवा कांग्रेस ने मनाली में चीन में निर्मित सामान को तोड़कर चीन के खिलाफ रोष प्रकट किया। इस मौके पर तिब्बती युवा कांग्रेस ने कसम खाई कि चीन का सामान ना तो खरीदेंगे और ना ही बेचेंगे। इसके अलावा इस मौके पर गलवान घाटी में शहीद हुए देश के जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। मनाली में शुक्रवार को तिब्बती युवा कांग्रेस ने चीन द्वारा की गई क्रूरता के खिलाफ रैली निकालकर रोष प्रकट किया। युवा कांग्रेस के सदस्यों ने चीन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और शी जिनपिंग का पुतला भी जलाया। इसके अलावा दिया और मोमबत्ती जलाकर गलवान के शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। तिब्बती युवा कांग्रेस ने चीन में निर्मित सामान को तोड़कर रोष प्रकट किया। तिब्बती महिला कांग्रेस की सदस्य डेकई डोलकर ने बताया कि कोरोना वायरस चीन की देन है, जिससे पूरा विश्व परेशान है। उन्होंने कहा कि चीनी सामान का विरोध किया जा रहा है और समाज से चीन का सामान न लेने की अपील की जा रही है। तिब्बती युवा कांग्रेस के सदस्य पलजोर ने बताया कि चीनी सामान का जो देशवासी प्रयोग करते हैं, उससे चीन को लाभ मिलता है। उन्होंने कहा कि उसी पैसे से चीन गोला बारूद खरीदता है। उन्होंने कहा कि तिब्बती युवा कांग्रेस ने कसम खाई है कि चीन का सामान ना खरीदेंगे और ना ही बेचेंगे। सिटी चैनल के लिए मनाली से Shiv Ram Rana की रिपोर्ट।